हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सबका GACS JAIPUR YouTube channel के ऊपर आप सबका स्वागत है। चलिएगा तो प्यारे बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं जो भी स्टूडेंट एमपी ASSISTANT PROFESSOR के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए एक बार एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, पेपर एनालिसिस की हम बात करेंगे और what will be the syllabus और हमें कैसे इस syllabus को कवर करना है। सही है, बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी ऐप पे आरपीएससी के कोर्स में ऑलरेडी एमपी ASSISTANT PROFESSOR के बच्चे ऑलरेडी इन्वॉल्व थे, तो आप सबके लिए हमने एक और सेपरेट कोर्स ऐप के ऊपर लॉन्च कर दिया है फॉर योर काइंड information, आप ऐप पे जाके चेक कर सकते हैं ना। तो जो भी बच्चे आरपीएससी वाले कोर्स जिन्होंने ज्वाइन कर लिया था, जो एमपी ASSISTANT PROFESSOR की प्रिपरेशन कर रहे थे, तो चिंता मत कीजिएगा, आपको उस कोर्स में चेंज कर दिया जाएगा। सही है, तो जिन बच्चों का टारगेट है एमपी ASSISTANT PROFESSOR, तो इस वीडियो में हम पूरी डिस्कशन करेंगे किस तरीके का आपका syllabus रहने वाला है और <clears throat> कैसे कैसे आपको syllabus अपना कवर करना है। सही है, जो भी नए स्टूडेंट है जो एमपी ASSISTANT PROFESSOR CHEMISTRY में प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो सबसे पहला मेन मोटो जो होना चाहिए आपका जो syllabus है, सही है ना, जो केमिस्ट्री का जो मेजर जो पोर्शन है उसकी हम चर्चा करेंगे। अगर सबसे पहले अगर हम आपके बात एग्जाम की बात करें तो आप सबने ये देख लिया होगा, पहले भी हमने इसको डिस्कस किया हुआ है। तो बेसिकली आपके पास सबसे पहला तो पहला जो प्रथम प्रश्न पत्र होगा, पहला जो एग्जाम होगा उसमें 50 क्वेश्चन आएंगे, ईच क्वेश्चन कैरिंग 4 मार्क्स, ये आपका 200 नंबर का पेपर होगा। दूसरा जो आपका सब्जेक्टिव एग्जाम है जो केमिस्ट्री से संबंधित है, जो आपका विषय से संबंधित एग्जाम है केमिस्ट्री का, उसमें 150 क्वेश्चन आएंगे और ये भी आपका 4 मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा। 600 नंबर का ये पेपर रहने वाला है और समय इसका 3 आवर रहेगा, 1 घंटा आपका पहले एग्जाम के लिए मिलेगा आपको। दूसरा आपके पास अगर इंटरव्यू की बात करें, <clears throat> साक्षात्कार की बात की जाए तो वो आपका 100 नंबर का रहेगा। तो ये कुल अंक 900 मार्क्स में से आपका सिलेक्शन होने वाला है। सही है, और मेजरली अगर हम बात करें तो जो आपका केमिस्ट्री वाला जो पोर्शन है, केमिस्ट्री में आपके 600 नंबर की केमिस्ट्री आने वाली है, यानी कि 150 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और 150 क्वेश्चन की अगर बात की जाए, आरपीएससी में दो पेपर होते हैं, paper first, paper second. Each paper में आपके पास 150 क्वेश्चन होते हैं, वहां पे हाफ मार्क्स आपका एग्जाम का होता है, तो इसमें आपके पास ईच क्वेश्चन कैरिंग 4 मार्क्स। सही है, अब मेनली मेरा मेन फोकस हमारा ये है कि सर ये जो हमारे पास सब्जेक्ट, जो बच्चे केमिस्ट्री से संबंधित पढ़ाई कर रहे हैं, जो बच्चे केमिस्ट्री से जिन्होंने फॉर्म भरा हुआ है, तो उन सब के लिए डिटेल information अब हम syllabus को चेक करते हैं ना। तो देखो टोटल आपके syllabus में 10 यूनिट आपको मेंशन करके दी गई है। सही है, बाकी नोटिफिकेशन आप सबने पढ़ लिया होगा। सही है, लीजिएगा। <clears throat> तो एक बार syllabus मैं आपको बता देता हूँ। देखो पहली यूनिट जो है ना, इस यूनिट में आपके पास generally chemistry in ancient India, इससे रिलेटेड ये आपकी पूरी यूनिट है। अब इस यूनिट को कवर कैसे करना है तो बच्चों इसका पूरी थ्योरी, थ्योरी आपको रीड आउट करनी है। पूरा कंटेंट हमने इस यूनिट का पूरा ऐप पे प्रोवाइड कर दिया है ना। सही है, बाकी अब हम करेंगे क्या, एक बार आपको दूसरा, जैसे इसमें मेटलर्जी है, सही है ना, मेटलर्जी जो है, मेटलर्जी आप पढ़ सकते हो, dyes, pigments, cosmetic, their production and use, ये आपका chemistry of ancient metal, gold, silver, ये पूरी आपको यूनिट पढ़नी है ना। तो एंशिएंट केमिस्ट्री पहली यूनिट है और किसी भी यूनिट को कमजोर नहीं लेके चलना है, क्योंकि हर क्वेश्चन, हर यूनिट से 15 क्वेश्चन आपके मिलेंगे।
यानी कि ये यूनिट भी आपके पास 60 मार्क्स की है ना, क्योंकि ईच क्वेश्चन कैरिंग 4 मार्क्स, तो ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा ना। चलिएगा, जैसे chemistry in ancient India, history क्या है, डेवलपमेंट क्या है उसमें, एंशिएंट इंडिया सही है, आल केमिकल लैब सही है, रसला एंड इट्स इंस्ट्रूमेंट, डोला यंत्रा, स्वेदानी, तो ये पूरा कंटेंट आपको दिया हुआ है, जस्ट इसको रीड आउट करना है ना। दूसरा क्या होगा, इसका हम फिर एमसीक्यू बेस्ड इस पूरी यूनिट का आपका एक टेस्ट होगा, उससे आपको और भी आइडिया हो जाएगा कि सर क्वेश्चन इस यूनिट से कैसे पूछे जाएंगे, सही है। एग्जाम की अगर बात की जाए, कोर्स की मैं बात करूं तो पहली यूनिट आपको पूरा कंटेंट ऐप पे आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। दूसरा यूनिट ये आपका कोर पोर्शन है केमिस्ट्री का, क्वांटम मैकेनिक्स है, क्वांटम पूरा आपको पढ़ना है, सही है ना। पीआईबी मॉडल इसमें मेनली फोकस किया हुआ है, लेकिन आपको क्वांटम पूरा कवर करना है। यूनिट सेकंड में इसमें आपको ग्रुप थ्योरी करना है, केमिकल थर्मोडायनेमिक्स करना है, फेज इक्विलिब्रिया करना है, सॉलिड स्टेट करना है, यानी कि टोटल कितनी यूनिट होगी आपकी फिजिकल की, सेकंड यूनिट में टोटल फिजिकल की 5 यूनिट हो गई है ना। तो पांचों यूनिट हमने as it is to the point आपके कोर्स से रिलेटेड हमने आपके कोर्स में ऐड कर दिया यूनिट सेकंड में। ये पांचों यूनिट वहां पे वीडियो लेक्चर मिलेंगे, इनके नोट्स मिलेंगे, सही है। अब बात करते हैं यूनिट थर्ड की। बच्चों यूनिट थर्ड में देखो आपका इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है, कंडक्टेंस है, ये सब आपको, और आपका थोड़ा सा आपको, अ, क्या बोलते हैं लिक्विड जंक्शन पोटेंशियल, ये सब आपको पढ़ाया हुआ है, एक एक लाइन के साथ आपको कोर्स में अवेलेबल है। इसमें आपको एक काम और भी करना पड़ेगा, थोड़ा इक्विलिब्रियम वाला पोर्शन भी कवर करना है ना। उसके बाद अगर मैं बात करूं <clears throat> नेक्स्ट अगर बात की जाए, yes surface chemistry and colloids, ये आपको दिया हुआ है, पूरा एड्जॉर्प्शन वाला पोर्शन पढ़ना है, और chemical kinetics, electrochemistry, conductance, chemical kinetics और आयनिक इक्विलिब्रिया, सरफेस केमिस्ट्री, ये पूरा पोर्शन आपको कवर करना है। तो यूनिट थर्ड में पूरा कोर्स आपका मेंशन करके दिया हुआ है, सही है। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कोलोइड्स, यस कोलोइड्स भी है, type of colloid, optical and electrical property, ये सब आपको पढ़ाया हुआ है, उसकी कोई टेंशन नहीं लेनी है, सही है। चलिएगा, इसके बाद अगर मैं बात करूं, देखो बफर सॉल्यूशन, यस, तो आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, आयनिक इक्विलिब्रिया पढ़ना पड़ेगा। यूनिट थर्ड कंप्लीट आपको वीडियो लेक्चर की फॉर्म में आपको ऐप के ऊपर प्रोवाइड की हुई है, सही है ना। उसके बाद अगर हम बात करें <clears throat> नेक्स्ट यूनिट फोर की अगर हम बात करते हैं तो यूनिट फोर में पहला टॉपिक आपका ये पीरियोडिसिटी आ गया है, पीरियोडिसिटी, दूसरा एटॉमिक स्ट्रक्चर है, तीसरा आपके पास एस और पी ब्लॉक केमिस्ट्री यानी कि मेन ग्रुप केमिस्ट्री वाली यूनिट है। नेक्स्ट डी ब्लॉक केमिस्ट्री पूरी आपको पढ़नी है, पूरी कंप्लीट आपको कवर करनी है। Next chemistry of inner transition element F block, यानी कि इसमें यूनिट फोर में पांच इनऑर्गेनिक की यूनिट है ना, तो पूरा पोर्शन फोर्थ यूनिट आपकी कवर्ड है, इसको आपको कवर करना है। नेक्स्ट अगर यूनिट फिफ्थ की बात की जाए तो इसमें इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एसिड बेस, दूसरा polymer chemistry and characterization, silicone based polymer, boron based. बेटा ये आपका मेन ग्रुप में ही हमने कवर करवा रखा है, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे सर ये टॉपिक कहाँ मिलेंगे, तो मैंने आपको बता दिया। यस, एनवायरमेंट पूरा आपको पढ़ना है ना, एनवायरमेंट में आपको पूरा पढ़ना है, green house effect, global warming, toxic metal, सही है, वैसे ही एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन और सोयल पोल्यूशन, ये तीनों भी आपको पढ़ाए हुए हैं। दूसरा फोटो केमिस्ट्री, फिजिकल केमिस्ट्री, ये आपको केमिकल काइनेटिक्स में कवर कर रखी है और इसी यूनिट में भी हमने इसके लेक्चर ऐड किए हुए हैं। नेक्स्ट आपका आता है केमिकल बॉन्डिंग। अब देखो कोऑर्डिनेशन में उसने बॉन्डिंग नहीं लिखा, यहाँ लिख दिया उसने L F T, M O T, C F T, तो ये सारा का सारा पोर्शन आपका कोऑर्डिनेशन में ही कवर हो जाएगा, सही है।
यूनिट नंबर सिक्स की अगर बात की जाए, यस ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री में पूरा आपको पढ़ना है ना, कार्बोरिन पूरे पूरे आठ के आठ चैप्टर ओएमसी के आपको कवर करने हैं। नेक्स्ट यस एनालिटिकल केमिस्ट्री में आपके पास ज्यादा जो पोर्शन दिया हुआ आपका दिया हुआ है जो आप ट्वेल्थ में पढ़ते हैं, क्वालिटेटिव एनालिसिस, क्वांटिटेटिव एनालिसिस, सही है। दूसरा वॉल्यूमेट्रिक, ग्रेविमेट्रिक, जनरल आइडिया, इनके बारे में आपको पढ़ा पढ़ना है और टाइट्रेशन पढ़नी है ना। नेक्स्ट बायो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री कंप्लीट आपको करनी है, न्यूक्लियर केमिस्ट्री और स्पेक्ट्रोस्कोपी दो जगह दे रखी है, लेकिन मेरा मानना है स्पेक्ट्रोस्कोपी टेक्निक में आपको सब पढ़ना है। सब पढ़ना है मतलब physical spectra, rotational, vibrational, Raman, organic spectra, NMR, IR, UV, mass spectrometry भी आपके सिलेबस में ऑर्गेनिक में दी हुई है और ईएसआर, मॉसबेयर, एनक्यूआर भी दिया हुआ है। तो सारे वीडियो है आपके, हर टॉपिक कवर्ड है, किसी चीज की कोई टेंशन नहीं लेनी, एक बार सिलेबस आप देख सकते हो। यूनिट सेवन में आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर है, स्टीरियो केमिस्ट्री है, रिएक्शन इंटरमीडिएट है, रिएक्शन मैकेनिज्म है। देन आपकी बात की जाए ऑर्गेनिक ट्रांसफॉर्मेशन, ये आपका रिएजेंट का फॉर्मेशन सिलेबस हो गया है ना, तो ये सब आपको कवर करना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यूनिट नंबर एट में, इसमें आपके पास <clears throat> ये आपका एमएससी का जो पोर्शन है जिसमें आप डिस्कनेक्शन अप्रोच पढ़ते हैं, पूरा एक चैप्टर है आपका एमएससी जो फाइनल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है वो है, इसके वीडियो भी आपको मिलेंगे। ये आपका एसिमेट्रिक सिंथेसिस है। तीसरी यूनिट आपकी ऑर्गेनिक रिएक्शन, ये फिर से आपका मैकेनिज्म ही है, सही है ना, S N one, S N two, addition, elimination, electrophilic substitution, nucleophilic substitution. Then आपका आता है एरोमेटिसिटी, बेंजोइड सिस्टम भी पढ़ना है, नॉन बेंजोइड यानी क्रैग रूल भी आपको पढ़ना है, ये सब पढ़ाया हुआ है। केमिकल रिएक्टिविटी, ये आपका हेट्रोकेमिस्ट्री है, ये आपका आ गया हेट्रोकेमिस्ट्री ना, यानी कि आपको पायरिडीन पढ़ना है, थायोफिन पढ़ना है, फ्यूरिन पढ़ना है, नाइट्रोजन कंपाउंड आपके जितने भी <clears throat> क्यूनोलिन है, आइसोक्यूनोलिन है, इंडोल है, वो सब कंपाउंड आपको उनकी रिएक्शन कवर करनी है। यूनिट नंबर एट की बात की जाए तो यूनिट नंबर एट में ये आपका कार्बोनाइल बेस्ड रिएक्शन है, सही है ना, ये सारी रिएक्शन आपको पढ़नी है। जैसे पीनाकोल पीनाकोल है तो कुछ रीनेम रिएक्शन आपकी इंटरमीडिएट में कवर हो जाएंगे और कुछ रिएक्शन आपके अलग से मेंशन करके दे रखी है। पेरिसाइक्लिक पढ़नी है, नेचुरल प्रोडक्ट आपको कवर करना है और ऑर्गेनिक फोटोकेमिस्ट्री आपको कवर करनी है और ये आपका ऑर्गेनिक एनएमआर, सही है। तो ये सब आपको कवर करना है कोर्स में। यूनिट नंबर टेंथ की अगर बात की जाए तो टेंथ में अगर बात करें तो देखो इसमें जो कंटेंट आपको पढ़ना है ये भी हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। इसमें थोड़ा सा आपका ज्योग्राफी से रिलेटेड आपका कंटेंट दिया हुआ है और वो भी एमपी से रिलेटेड ही ना, तो ये सब आपको पढ़ाया जाएगा, चिंता मत करो, जो आपका एमपीपीएससी में भी आता है ना, ध्यान देना। <clears throat> तो ये सब आपको कवर करना है। Chemical fertiliser, chemistry in everyday life, ये कक्षा बारहवीं में आप पढ़ते हो वही है, इसका पूरा आपको पढ़ाया गया है, सही है ना। केमिस्ट्री नैनो नैनो टेक्नोलॉजी पूरा आपको पढ़ाया हुआ है, ये आपको कवर करना है, सही है। तो ये जो पोर्शन है इसका हम कंटेंट पूरा, अगर आप ज्योग्राफी पढ़ते हो उसमें पढ़ते हो, लेकिन आपको पूरा कंटेंट विद एमसीक्यू भी ये प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो ये तो हो गई दस यूनिट, हर यूनिट आपकी पंद्रह क्वेश्चन लेके आएगी, टोटल वन फिफ्टी क्वेश्चन आपके आएंगे। सर अब हम इस कोर्स को कवर कैसे करें, तो देखो आप जब कोर्स ज्वाइन करोगे तो उसमें हमने क्या किया हुआ है, आपको सीक्वेंस वाइज यानी कि मेनली जो आपका कोर पोर्शन है केमिस्ट्री का वो भी आपको प्रोवाइड कर रखा है, सही है ना। अगर आप आपके जो ब्रांच वाइज आप पढ़ना चाहते हो ना, जैसे मान लो ऑर्गेनिक पढ़ना चाहते हो, अब सीधा आप यूनिट इस यूनिट के अकॉर्डिंग शुरू करोगे तो मे बी आपको डिफिकल्ट लगेगा। तो ऑर्गेनिक में सिस्टमेटिकली जीओसी पढ़िएगा, एरोमेटिसिटी पढ़िएगा, एसिड बेस पढ़िएगा, फिर आप रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़िएगा, फिर रिएक्शन इंटरमीडिएट पढ़िएगा, उस सीक्वेंस से आपको syllabus कवर करना है, सही है ना। ऐसे ही फिजिकल में आपको कोर्स कवर करना है, तो कैसे हमें कोर्स कवर करना है उसकी मैं <clears throat> हमारे ऐप पे जो कोर्स आपको GACS JAIPUR ऐप जिन्होंने जिन बच्चों ने डाउनलोड नहीं किया है, जाइएगा प्ले स्टोर पे सर्च कीजिएगा GACS JAIPUR ऐप आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप इस कोर्स में इन्वॉल्व हो सकते हैं। अब मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ सर इस कोर्स में क्या मिलने वाला है। तो देखो बेटा, पूरा यूनिट वाइज हमने आठ की आठ unit, chemistry in ancient India, chemistry in metallurgy, unit दस में जो नैनो टेक्नोलॉजी है, सुप्रा का भी पोर्शन है, ग्रीन का भी पोर्शन है थोड़ा सा। दूसरा इसमें जो आपका एमपी से रिलेटेड, ज्योग्राफी से रिलेटेड, माइनिंग से रिलेटेड है, वो कंटेंट भी आपका इसमें मिलेगा। तो सारी यूनिट हमने बांट दी है आपके कोर्स के अकॉर्डिंग, फटाफट अपनी यूनिट कवर कर सकते हो। दूसरा इन यूनिट को हमने ब्रांच वाइज भी फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक के साथ भी ऐप पे मेंशन करके दिया हुआ है, सही है ना। तो ये आपका दस यूनिट है, हर यूनिट से आपके पंद्रह क्वेश्चन आएँगे, तो इस सीक्वेंस वाइज आपको फॉलो करनी है। ब्रांच वाइज अपने टॉपिक कवर कर रहे हो तो अपने syllabus को उठा लीजिए और उनमें जो जो टॉपिक है सारे आपको कवर करने हैं ना, वो आपके अकॉर्डिंग है, सही है। उसके अलावा देखो यार बहुत सारे क्वेश्चन NCERT सेशंस भी, क्योंकि इन टॉपिक से बेसिक क्वेश्चन भी कई बार उठा लेता है। असाइनमेंट सीट आपको मिलेंगी। दूसरा ऑल स्टेट एग्जाम पीवाईक्यू, पीवाईक्यू से क्या होगा, ऑल स्टेट एग्जाम, इसमें एमपी SET के भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे, एमपी ASSISTANT PROFESSOR के मिलेंगे, तो उससे क्या होगा आपको आइडिया होगा कि किस लेवल का हमारा एग्जाम होने वाला है। और ये एक हमारा रैंक बूस्टर प्रोग्राम चल रहा है, इसमें वीडियो आपकी डेली अपडेट होते ही रहे हैं। इसमें बेसिकली क्या करवाया जा रहा है, इस पोर्शन में आपको एमसीक्यू, एमसीक्यू आपको करवाए जा रहे हैं, सही है ना, शॉर्ट वीडियो की फॉर्म में, ताकि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आप देखो एग्जाम से पहले। तो this is all about the course, ठीक है। उसके अलावा कोर्स में आपके लिए टेस्ट सीरीज भी है। टेस्ट सीरीज में देखो बच्चों यूनिट वाइज भी है, सही है ना, टेस्ट पेपर सॉल्यूशन भी आपको मिलेगा, उसका पीडीएफ भी मिलेगा, उसका वीडियो भी मिलेगा, सही है। और बाकी जो आपकी दस यूनिट है, इनके यूनिट के टेस्ट भी आपको देखने को मिलेंगे, सही है ना। टॉपिक वाइज हमने टेस्ट डाले हुए हैं और फिर आपके कोर्स के अकॉर्डिंग मेजर माइनर टेस्ट भी आपको प्रोवाइड करवाए जाएँगे। तो आपका एग्जाम जून में होने वाला है, तो अभी आपके पास टाइम है, आप अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं, सही है ना। थोड़ा एमपी में कंपटीशन टफ रहता है, ज़्यादातर बच्चे लास्ट टाइम भर्ती हुई थी उसमें भी राजस्थान से बहुत सारे बच्चे एमपी ASSISTANT PROFESSOR में सेलेक्ट हुए थे। तो <clears throat> जो भी बच्चे जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया हुआ है, जो भी पढ़ाई कर रहे हैं, सही है, तो लग जाओ। जो डिफरेंस है वो मैंने आपको बता दिया है, इसमें दो यूनिट का आपका डिफरेंस है, दो यूनिट का केमिस्ट्री से थोड़ा डिफरेंट पोर्शन है, यूनिट फर्स्ट और यूनिट टेन। तो चिंता मत करो, हर यूनिट का पोर्शन आपको ऐप पे प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो this is all about the course जो आप देख रहे हैं पूरा कोर्स के बारे में, ये एज इज आपको ऐप पे मिलने वाला है, सही है। चलिएगा नेक्स्ट <clears throat> कहाँ मिलेगा कोर्स, तो प्यारे बच्चों आप सबको पता ही है, इस तरीके से आपको ऐप पे फोल्डर मिल जाएगा। और आपके इस कोर्स में आपके लिए ऑफर भी है, सही है ना। तो जिन बच्चों ने ऐप डाउनलोड नहीं किया है यार, <clears throat> 26 जनवरी जो है रिपब्लिक डे पे हमने स्पेशल ऑफर दे रखा है, अप टू 60% ऑफ आपको हर कोर्स पे अवेलेबल करवाया जा रहा है। तो जो भी बच्चे एमपी ASSISTANT PROFESSOR के कोर्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं या जिनका एमपी SET क्वालिफाई या जिन्होंने फॉर्म भरा हुआ है और जो लगे हुए हैं, सही है, तो आप जाके क्या करो, गूगल प्ले स्टोर पे जाइएगा, वहाँ पे GACS JAIPUR आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप डाउनलोड करके वहाँ पे डेमो लेक्चर भी अवेलेबल है, डेमो लेक्चर जरूर देखें, सही है। और काइंडली जिन स्टूडेंट जो भी जुड़े हुए हैं वो रिव्यू करना ना भूलें, अच्छे से अपनी पढ़ाई करो। वो जो बातें मैंने आपको बताई हैं इसी तरीके से आपको पूरा कोर्स ऐप पे मेंशन है, जाके आप देख सकते हो, एक एक, अ, वहाँ पे डेमो लेक्चर भी है, उनको आप पढ़ सकते हो, सही है। तो this is all about MP ASSISTANT PROFESSOR course का मैंने आपको जिक्र कर दिया है, सही है, चलेगा। तो थैंक यू सो मच बच्चों, पढ़ते रहो। और जिनका टारगेट है एमपी ASSISTANT PROFESSOR, बहुत सारी वैकेंसी आई हुई है, MP ASSISTANT PROFESSOR, RPSC SCHOOL & COLLEGE LECTURER और हरियाणा HPSC ASSISTANT PROFESSOR की वैकेंसी अब जल्द ही नोटिफिकेशन आने वाला है, उसकी भी हमने चर्चा कर दी है। तो पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो। और अगर आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया है, फटाफट ऐप डाउनलोड कर लो। मैं फिर से एक बार बता देता हूँ, <clears throat> अगर आप, अगर आप ऐप पे जाते हैं तो अभी अगर आप CSIR NET जून 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए भी हमने स्पेशल ऑफर दिया हुआ है और हर कोर्स इसी तरीके से आपको ऐप पे प्रोवाइड करवाया जा रहा है ताकि किसी प्रकार की आपको समस्या ना हो। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप करें, ज़्यादा से ज़्यादा गलतियां आप करें। तो ये कोर्स भी आपको जस्ट डबल, अ, फाइव फोर डबल नाइन में आपको मिल रहा है, जिसमें आपको सब कुछ मिलने वाला है, test series, RBQ series, complete course, updated video lecture, वो आप ऐप पे चेक कर सकते हो। उसके अलावा जो बच्चे RPSC COLLEGE LECTURER का एग्जाम देने वाले हैं तो उनके लिए भी फीस यही है, इसी फीस में आपको RPSC COLLEGE LECTURER का कोर्स मिल रहा है। इवन ऐप के ऊपर टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, सही है। तो thank you so much, wish you all the best, लग जाओ, पढ़ाई करते रहो।